हेलो दोस्तों, नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये दुर्गा माँ की मंदिर है और नाइट व्यू के साथ, आंतरिक दृश्य के साथ मैं इस ब्लॉग में आपको दुर्गा माँ की मंदिर को आपको दिखाऊंगा। ये दुर्गा माँ की मंदिर जो है वो बसुहार गांव में स्थित है। दोस्तों, मैं थोड़ा रिमाइंड आपको करा दूं कि 2022 में 12 फरवरी को मंदिर की स्थापना हुई थी और कलश यात्रा निकाली गई थी और 2023 में भी जो है कलश यात्रा निकाली गई जन्म उत्सव वर्षगांठ के रूप में। दोस्तों, मैंने पिछले वर्ष आपको वायदा किया था कि मंदिर को मैं आपको आंतरिक रूप से दिखाऊं, तो मैंने आपको इस वीडियो में अपनी प्रॉमिस को पूरा किया है। तो आप देख लीजिए कि मंदिर का जो है आंतरिक जो दृश्य है वो कैसा है। तो यहाँ दुर्गा माँ की प्रतिमा जो है बीच में स्थापित है और अन्य देवी देवताओं गण की भी जो है प्रतिमा यहाँ स्थापित है। ये देखिए तुलसी माँ का सुंदर सा गमला है और 14 फरवरी 2023 को मैंने ये वीडियो शूट की थी और मैं वीडियो शेयर नहीं किया कर पाया क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी। इस दिन जागरण था और रात भर हम लोग यहाँ गुजारे थे और ठंडी के समय के कारण जो है कि यहाँ हम लोग रह गए, जिसके कारण जो है कि तबीयत ख़राब हो गई। तो मैं आज इस वीडियो को शेयर कर रहा हूँ। तो आप देख रहे हैं कि 14 फरवरी के दिन जो यज्ञ समाप्ति हुई तो यहाँ का जो है सुंदर सा दृश्य जो कि दुर्गा माँ के मंदिर का है। दोस्तों, मैं एक बात और क्लियर कर देना चाहता हूँ कि दुर्गा माँ की इस भव्य मंदिर का नाम श्री श्री पंच मंदिर रखा हुआ है, जो कि दीवार के पट पर आपको मिल जाएगा लिखा हुआ, जो कि मैं आपको दिखा देना उचित समझता हूँ। तो देख रहे हैं कि श्री श्री पंच मंदिर बसुहार लिखा हुआ है। तो मंदिर काफ़ी भव्य बनी हुई है और मैंने पिछले वर्ष आपको ये प्रॉमिस किया था कि मंदिर आपको दिखा दूं, लेकिन मैं कुछ कारणों से जो है कि मंदिर आपको दिखा नहीं सका, तो इसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा। तो 14 फरवरी 2023 को यहाँ जागरण हुआ था और मैं यहाँ रात भर रहा, जिसके कारण जो है कि मेरी तबीयत ख़राब हो गई। मेरी फैमिली भी यहाँ थी, जिस जिसके कारण वो सभी की तबीयत ख़राब हो जाने के कारण मैं वीडियो शेयर नहीं कर पा रहा था, एडिट नहीं कर पा रहा था, सॉन्ग नहीं शेयर कर पाऊँगा क्योंकि कॉपीराइट का सामना करना पड़ सकता है। तो भव्य जागरण हुआ, रात भर खूब हम लोगों ने जागरण का लुत्फ़ उठाया। और ये देखिए यहाँ पंडाल लगे हुए हैं जहाँ जागरण में भक्तगण बैठ कर के जगराता में सम्मिलित हुए हैं और मैं और मेरी फैमिली भी सम्मिलित हुई। रात भर ठंडी में गुजारने के कारण तबीयत मेरी ज़्यादा ही ख़राब हो गई थी, इसलिए मैं लेट से शेयर कर रहा हूँ। तो इसके लिए मैं आपसे दिल से सॉरी बोलूँगा। तो दोस्तों, आपको ये ब्लॉग कैसा लगा इस भव्य मंदिर का और जागरण का? जागरण का तो सॉन्ग शेयर नहीं कर पाऊँगा, तो सॉरी। तो दोस्तों, मिलते हैं नए ब्लॉग में, तो बने रहिए हमारे चैनल पर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के बेल को आइकन को दबा दीजिए जम कर के। तो मिलते हैं नए ब्लॉग में। जय माता दी दोस्तों।